Namskar dosto, aap sabi ka swagat hai aapke apne YouTube channel पर, जहां पर आपको पुराने नोट व सिक्कों की सही जानकारी दी जाती है। मैं हूं आपका दोस्त महेश प्रजापत। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है एक रुपए का सिक्का, जो उन्नीस सौ बयासी से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक जारी हुए थे। आपने यूट्यूब के बहुत सारे वीडियो तो देखे होंगे जो सिर्फ उन्नीस सौ बयासी या फिर उन्नीस सौ पिचासी के एच, एच मिंट मार्क के बारे में बताते हैं। आज के वीडियो में हम आपको इस एक रुपए के सिक्के की फुल जानकारी देंगे जो उन्नीस सौ बयासी से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक जारी हुए थे, जिसमें कई rare coin है और जिसमें कई स्केयर कॉइन है। इन सभी सिक्कों के बारे में पूरी जानकारी देंगे। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि वीडियो होने वाली है खास। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें तथा साथ ही में बेल बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और सबसे पहले आप हमारी वीडियो देख सके। दोस्तों, आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि हम आपके लिए यूं ही बेहतर से बेहतर वीडियो बनाते रहें। दोस्तों, ये सिक्के उन्नीस सौ बयासी से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक बने थे। इसका जो मेटल है वो कॉपर निकल, वजन में ये छह ग्राम, साइज छब्बीस एम एम और शेप इनका सर्कुलर है। दोस्तों, इस सिक्के के बारे में बात करें तो ओवर साइड इसके अशोक स्तंभ, अशोक स्तंभ के लेफ्ट साइड भारत हिंदी में है और राइट साइड में इंडिया लिखा हुआ है, जबकि अशोक स्तंभ के नीचे सत्यम जयते हिंदी में। रिवर्स साइड की बात करें तो टॉप पर रुपया लिखा गया है हिंदी में, अंकों में एक है, उसके नीचे रुपीज इंग्लिश में लिखा गया है, फिर ईयर है, ईयर के नीचे मिंट मार्क मेंशन है और दोनों तरफ दो गेहूं की बालियां दिखाई गई है। दोस्तों, बात करें उन्नीस सौ बयासी की तो उन्नीस सौ बयासी में ये सिक्का सिर्फ बॉम्बे मिंट में ही जारी हुआ था, जो कि ये सिक्का डबल रेयर है उन्नीस सौ बयासी का बॉम्बे मिंट, जिसकी कीमत पंद्रह हजार रुपये से लेकर पैंतीस हजार रुपये तक है। अब करते हैं बात उन्नीस सौ तिरासी की। उन्नीस सौ तिरासी में ये दो मिनटों में जारी हुए थे, बॉम्बे मिंट और कलकत्ता मिंट, और दोनों मिंट के कॉइन सामान्य कॉइन है जिनकी प्राइस तीन रुपए से लेकर दस रुपए तक है। अब बात करते हैं उन्नीस सौ चौरासी की। उन्नीस सौ चौरासी में ये तीन मिनटों में बने थे, बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद, जिसमें बॉम्बे और कलकत्ता मिंट का कॉइन कॉमन कॉइन है, जबकि हैदराबाद मिंट का कॉइन एक स्केयर कॉइन है जिसकी प्राइस पचास रुपए से लेकर सौ रुपए तक है। दोस्तों, उन्नीस सौ पिचासी में ये चार मिनटों में बने थे, बॉम्बे, कलकत्ता और हेटन और लंदन।
दोस्तों, एच मिंट मार्क जो कॉइन है इसमें वो हिटन मिंट में बना है और यूट्यूब पर आपने कई वीडियो देखी होंगी और इस सिक्के की कीमत आपको ढाई लाख रुपए बताई जा रही है। दोस्तों, हमारे पास जो सिक्का है वो है एक नॉर्मल कॉइन, लेकिन जो ढाई लाख रुपए में नीलाम हुआ था सिक्का वो ट्रायल स्ट्राइक का एक सिक्का था जो कि चलन में नहीं आया था। इसका जो मेटल था वो था कॉपर, मतलब तांबे का सिक्का। ये नॉर्मल सिक्का है, ज़्यादा लोगों के पास मिल जाता है। ये जो सिक्का है ये नॉर्मल कॉइन है, बहुत सभी लोगों के पास ज़्यादातर ये मिल जाता है। लेकिन जो कॉपर, जो तांबे का सिक्का था वो बहुत ही कम मात्रा में ढलाई हुई थी, वो एक स्ट्राइक कॉइन था, इस वजह से वो एक सिक्का ढाई लाख का नीलाम हुआ था। और इन सिक्कों की बात करें हम नॉर्मल सिक्कों की, उन्नीस सौ पचासी में ये चार मिनटों में जारी हुए चारों कॉइन नॉर्मल कॉइन है, जिनकी प्राइस तीन रुपये से लेकर दस रुपये तक है। अब बात करते हैं उन्नीस सौ छियासी की। छियासी में तीन मिनटों में बने थे बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद, जिसमें बॉम्बे और कलकत्ता मिंट के कॉइन सामान्य कॉइन है, जबकि हैदराबाद मिंट का सिक्का एक स्केर सिक्का है। स्केर सिक्के की जो प्राइस है वो सौ रुपये से लेकर तीन सौ रुपये तक है। अब बात करते हैं उन्नीस सौ सतासी की। सतासी का जो सिक्का है बना था वो तीन मिनटों में बना था, बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद, और तीनों सिक्के कॉमन सिक्के हैं जिनकी प्राइस तीन रुपये से लेकर दस रुपये तक है। अब बात करते हैं उन्नीस सौ अट्ठासी के। उन्नीस सौ अट्ठासी में चार मिनटों में बने थे बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा, जिनमें बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद मिंट के कॉइन सामान्य सिक्के हैं, जबकि नोएडा मिंट का सिक्का एक रेयर सिक्का है जिसकी प्राइस तीन सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये तक है। फिर उन्नीस सौ उन्यासी में चार मिनटों में बने थे बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा, जिसमें बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद मिंट के कॉइन सामान्य कॉइन है, जबकि नोएडा मिंट का सिक्का स्केर सिक्का है जिसकी प्राइस पचास रुपये से लेकर सौ रुपये तक है। अब बात करते हैं उन्नीस सौ नब्बे। उन्नीस सौ नब्बे में भी ये चार मिनटों में बने थे बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा, जिसमें बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद मिंट के कॉइन सामान्य सिक्के हैं, जबकि नोएडा मिंट का सिक्का स्केर सिक्का है जिसकी प्राइस पचास रुपये से लेकर सौ रुपये तक है। अब बात करते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे की। इक्यानवे में ये चार मिनटों में बने थे बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा, जिनमें बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद मिंट के कॉइन सामान्य सिक्के हैं, जबकि नोएडा मिंट का सिक्का एक रेयर, डबल रेयर सिक्का है जिसकी प्राइस दस हजार रुपये से लेकर पच्चीस हजार रुपये तक है। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, कमेंट कर देना।
और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर ज़रूर नीचे लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल ही फ्री है दोस्तों। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।